हेलो दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले हैं Warren Buffett के 7 पॉइंट्स। 7 पॉइंट्स वो होंगे जिनको जान के आपकी अपनी Strategy, जो इन्वेस्टिंग Strategy है, वो काफ़ी बेटर होने वाली है। या फिर आप जो मिस्टेक्स करते हैं ना बहुत सारी Share market में, उन सारी बातों को मैंने इन 7 पॉइंट्स पर लगभग लगभग इनकॉर्पोरेट किया है। छोटा वीडियो बनाने की कोशिश कर रहा हूं। मेरा नाम धनंजय है और ये चैनल PhysiFin है। PhysiFin मतलब फिजिक्स इन Finance मेरा अपना इसका एक कॉन्सेप्ट है, क्योंकि मैंने जितने भी ज़्यादातर इन्वेस्टर्स जो इन्वेस्टिंग फर्म चला रहे हैं यूएस में, उन सबको स्टडी किया है। उन्होंने भी मैथमेटिक्स एंड फिजिक्स को घुसाया है इस Finance में। मैं भी एक फिजिसिस्ट हूँ और मैंने मास्टर मैं परसू कर रहा हूँ IIT Kanpur से risk management and quantitative analysis में। तो जितना भी मैं जानता हूँ Strategy से, जो मैंने IIM Lucknow से किया हुआ है, उन सब का निचोड़ इस वीडियो में देता हूँ। अगर आपको पसंद आए तो ज़रूर चैनल को लाइक करिए और सब्सक्राइब तो ज़रूर कर लीजिएगा। पॉइंट्स और अपने कमेंट्स लिखिए, उससे रिलेटेड वीडियोस बनाऊंगा। आज का जो पॉइंट है 7, वो सीधे सीधे Warren Buffett साहब का लिया गया है। पॉइंट्स उनका कहा हुआ पॉइंट है, उनकी स्पीचेस हैं, अगर आप नेट से सर्च करेंगे तो मिल जाएगा। कुल मिला के 10 पॉइंट थे, मैंने इसको 7 पॉइंट में इंक्लूड किया। 7 मिस्टेक्स हैं people often do while staying in market और एंटरिंग इनटू the market और making mistakes through market and losing money out of it. तो ये जो 7 पॉइंट है वो क्या क्या है? Picking businesses, timing of the market, getting attracted to your purchase by knowing its price. चौथा पॉइंट Aggressive Growth Projection. पांचवा point staying active at all the time. छठवां पॉइंट है Diversifying too much. Seventh point है following the herd, HERD herd, भीड़, क्राउड। तो स्टार्ट करते हैं पहले पॉइंट से, Picking Businesses. सबसे बड़ी मिस्टेक बंदों की यहीं से होती है, इसलिए पहला पॉइंट बनाया। आपको कई बार पता नहीं होता, पता चला ग्रीन एनर्जी में लगा रहे हैं आप, आपको खुद पता ही नहीं ग्रीन एनर्जी कहां कहां यूज होने वाली है। आपने लगा ली टायर इंडस्ट्री में, आपको पता ही नहीं है टायर इंडस्ट्री अगले 5 साल 10 साल में कहां जाने वाली है। फॉर एग्जाम्पल, मैं पर्टिकुलर टायर का बुराई नहीं कर रहा हूं, मैं एग्जाम्पल ले रहा हूं, ये कोई भी हो सकता है। आपने एक FMCG में लगा दी, आपको पता ही नहीं कि वो जो FMCG जिस कंपनी में लगा रहे हो वो FMCG आगे चल के कैसा परफॉर्म करने वाली है, कितना उस पर कॉम्पिटिशन है, क्या जिस कंपनी में आपने पैसा लगाया है वो लोगों के लिए एंट्री बैरियर क्रिएट कर रही है या खुद वो ब्लू ओशन में है या कहाँ है वो, ये आपने कुछ स्टडी नहीं किया है। लेकिन आपने लगा दिया क्योंकि आपको अच्छा लगा वो बिजनेस, आपको किसी ने राय दिया, किसी ने चैनल पे दिखा दिया और आपने लगा दिया पैसा। यहीं पे आप फंस गए।
कभी भी पैसा लगाओ, बिजनेस को का प्रॉपर स्टडी करके लगाओ। एक टॉप डाउन अप्रोच मैंने पढ़ा रखा है। टॉप डाउन अप्रोच बेसिकली होता है कि आप एक अपनी पूरी एनालिसिस कर लिया आपने और एक इंडस्ट्री को आपने पकड़ लिया, इस इंडस्ट्री में मैं पैसे लगाऊंगा, ये इंडस्ट्री काफ़ी ग्रो करने वाली है, फ्यूचर में इस इंडस्ट्री में काफ़ी बूम आने वाला है और गवर्नमेंट भी सपोर्ट कर रही है, सस्टेनेबल है। इतनी सारी स्टडी करने के बाद आपने एक इंडस्ट्री चूज कर ली जहां पे आप इन्वेस्ट करने वाले हो। अब अगला नंबर आता है कि इस इंडस्ट्री में तो 10 कंपनियां हैं यार, अब 10 कंपनियों में से किसमें पैसा लगाऊं? तो पूरी 10 कंपनियों में से आप मोटे तौर पे पहले 10 को स्टडी करो। तो स्टडी करते करते लगेगा ये 4 तो बेकार है, ये बेकार है, वो बेकार है, 2-3 बचेंगी। फिर उनको और डीपर स्टडी करो, उनके प्रोजेक्शंस देखो, उनकी बुक ऑफ अकाउंट्स देखो, उनको बैलेंस शीट वगैरह सारी चीजें देख लो, कैश फ्लो देखो, एंड फिर stock का परफॉर्मेंस देखो, मार्केट कैप देखो, फिर एक चूज करो। यहां पे अगर करते हो तो आप गलती नहीं होती है। फिर आ जाते हैं दूसरे पॉइंट में, टाइमिंग ऑफ the market. भाई साहब, मार्केट की कोई टाइमिंग होती नहीं है। आपको ग्राफ से मैं दिखा सकता हूं कि बहुत सारे लोग अगर कहीं पे एंट्री कर रहे हैं, बहुत सारे लोग अगर कहीं पे एंट्री कर रहे हैं, मैं आपको एक एग्जांपल से दिखा सकता हूं। मैंने स्क्रीन पे रिलायंस इंडस्ट्री ले ली और मैं यहां पे पिछले 3 साल का ग्राफ ले रहा हूं। जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तो प्राइस है 2359.75। अब आप देख सकते हो 11 अक्टूबर 2021 को 2700 था, वहां से आज मार्केट कितना नीचे आ गया, लगभग लगभग 450, यानी 15% से भी ज्यादा नीचे, लगभग 20%। तो ये कोई टाइमिंग खराब थी या टाइमिंग अच्छी थी, किसी को नहीं पता था। टाइमिंग ऑफ the market किसी को पता ही नहीं होता। किसी ने उसके बाद लोग कहते हैं डिप पे परचेज करो। एक बंदे ने काफी पेशेंटली वेट किया और उसने परचेज किया 16 दिसंबर को, 20 दिसंबर को मान लीजिए, और उस टाइम प्राइस आया 2340। उस खुश सोच के खुश होगा, हमने तो डिप पे परचेज किया, ऊपर जाएगा। आज मार्केट 2359 है, यानी एक साल के बाद, लगभग एक साल एक महीने के बाद भी उस बंदे के stock में नॉमिनल 19 रुपए का चेंज आया है, नॉमिनल जो 1% से भी कम है। टाइमिंग कैसा है? एक बंदे ने फिर जाके एक और डिप वेट किया 12 मई 2022 को, तब आया 2426.60। आज प्राइस है 2359, डाउन है। और उस बंदे की वो थ्योरी जो डाउन पे डिप पे परचेज तो बेकार हो गई।
लेकिन हाँ, ओवरऑल देखो आप, अगर आपने इस stock को परचेज किया 29 जुलाई 2021 को तो 2035 था, उसके बाद लगभग ये 20% ऊपर आगे बढ़ के ये आपको रिटर्न दे रहा है। अगर आप थोड़ा और नीचे जाएं, 1 फरवरी 2021 लगभग लगभग 2 साल बैक, तो 1930 था और आज ये 2359 है। तो 2 साल में ये 1930 से 2359 यानी ये 400 समथिंग, ये भी अगेन 20% से ज़्यादा रिटर्न दे रहा है, which is not bad. इसी तरह से अगर किसी ने परचेज किया 16 मार्च 2020 को, तो ये stock उस टाइम 959 था, यानी मोर देन 100% से ज़्यादा आपको 2 साल के अंदर, 2.5 साल के अंदर इसने, मतलब 3 समझ लो के अंदर इसने आपका पैसा डबल से ज़्यादा कर दिया। तो टाइमिंग नहीं, कंपनी मैटर करती है। आ जाते हैं तीसरे पॉइंट पे। तीसरा पॉइंट कहता है getting attracted to your purchase by knowing its price. आप एक मान लो Share मार्केट में आपने कोई 2-4 कंपनी पे नजर गड़ा के रखी है और आपको पता है कि ये ऊपर चल रहा है या आपने जो टारगेट डिसाइड किया उस पर आ ही नहीं रहा है, लेकिन एकाएक मार्केट धड़ाम हुआ, अदानी साहब वाला हिंडनबर्ग का रिपोर्ट आ गया और मार्केट धड़ाम हो गया। अब आपने सोचा ये बेस्ट टाइम है, let's buy it. जैसे आपने वो प्राइस वो खरीदा, आप ट्रैप में फंस गए। फंस सकते हैं, मतलब फंस गए नहीं, वह Share मार्केट में कोई नहीं जानता। तो कभी भी आप अपना जो टारगेट बना के चल रहे हो, कोई जरूरी नहीं वहीं पे आपको परचेस करना है। If you know and believe that company is good, company is doing good, company will do good, ले लो। नेचुरली अगर आपने स्टडी करके लिया है, कंपनी अच्छी है, फ्यूचर वाली फ्यूचरिस्टिक कंपनी है, सस्टेनेबल कंपनी है, तो ग्रो करेगी करेगी, आपका पैसा बढ़ा के देगी। बट ऐसा नहीं है कि कोई किसी ने कुछ भी बोल दिया, ये टारगेट है, ये खरीद लो, ये स्टॉप लॉस लगा दो। ट्रेडिंग अलग बात होती है, investment is different thing. आप उस कंपनी में पैसा लगा रहे हो, उसकी ग्रोथ में पैसा लगा रहे हो। फोर्थ पॉइंट होती है aggressive growth projection. Warren Buffett साहब ने बोला है कि कुछ कंपनियां, few percent of the company can compound up to 15%, नहीं तो 15% भी कंपाउंड नहीं कर पाती। और इतना कम अगर कंपाउंडिंग हो रहा है तो आप बहुत ज्यादा ग्रोथ प्रॉस्पेक्ट्स लेके ओवरनाइट Rich बनने के लिए मत आइए। यहाँ पे बहुत बड़े बड़े हेज फंड वाले, बहुत बड़े बड़े प्रोफेशनल्स, बहुत बड़े बड़े मैथमेटिशियंस, बहुत बड़े बड़े लोग एआई मॉडल ले लेके बैठे हैं, तब वो 20% 22% का रिटर्न जनरेट करते हैं। But they are full time investors, professionals, groups, उनके पास कुछ कुछ इनसाइड इंफॉर्मेशंस भी होती हैं। तो 20-22%, 15% रिटर्न लेना इतना आसान नहीं होता।
या anything between 10 to 15 is quite okay, but anything more than 15 is a bit challenging. I'm not saying that it's difficult or impossible, but yes, it is challenging. उसके बाद पांचवा, staying active at all the time. भाई साहब हर वक्त मार्केट में घुसे रहेंगे तो आप लूज करते रहेंगे पैसे। एक एग्जांपल ले सकते हो कि दिन भर में कोई टेनिस के 5 मैच प्ले खेल रहा है या 5 दिन में एक मैच खेल रहा है, तो किसके ज़्यादा चांसेस होंगे? जो 5 दिन में खेल रहा है यार वो पूरी एनर्जी से खेलेगा, बाकी टाइम वो प्रैक्टिस करे, स्टडी करे। तो वही हाल है कि अगर आप हर वक्त मार्केट में एक्टिव रहेंगे, गलत डिसीजंस होंगे, इंपल्सिव डिसीजंस होंगे और पैसा लूज करने के ज़्यादा चांसेस होंगे। उसके बाद आ जाते हैं 6 पॉइंट है डाइवर्सिफाइंग टू मच। ये भी Warren Buffett साहब ने कहा है कि 6 से ज़्यादा कंपनीज में मैं जब जाता हूँ और देखता हूँ तो लोग जब 7 कंपनीज में पैसे डालते हैं तो अक्सर पैसे लूज करते हैं। तो बहुत ज़्यादा अगर डाइवर्सिफाई करो उनके हिसाब से तो 6 companies can be the maximum जहां आप डाइवर्सिफाई कर सकते हो। 5 6 6 बोला कोई जरूरी नहीं है, 5 6 7 8 9 10, अब 30 30 40 40 कंपनीज में आपने पैसे लगा दिए, आपको कुछ पता ही नहीं है। आपने टेक्निकल एनालिसिस की, आपने उनकी फंडामेंटल एनालिसिस की, स्क्रीनिंग स्क्रीनिंग लगा दी। अच्छा, तो ये मिस्टेक मैंने भी कर रखे हैं। शुरू में मैंने भी टेक्निकल एनालिसिस लगा के, फंडामेंटल एनालिसिस लगा के, कुछ कुछ स्क्रीनिंग कर करके अपने कुछ पैरामीटर डाल के मैंने भी कुछ ज़्यादा डाइवर्सिफाई कर रखा है, बट अब मैं उसको कंडेंस कर रहा हूँ, उसको लेस डाइवर्सिफाई कर रहा हूँ। तो ज़्यादा डाइवर्सिफाई करना ठीक नहीं है। 7th mistake जो करते हैं लोग वो होता है फॉलोइंग the herd, crowd को फॉलो करना। आप अगर क्राउड को फॉलो करते हो, भीड़ को फॉलो करते हो तो अक्सर मिस्टेक करते हो। टीवी पे आके ये जाएगा वो जाएगा। मुझे याद है 8-10 साल पहले मैं टीवी पे जो finance चैनल्स हैं उसमें देख देख के, मैं नाम नहीं बताऊंगा, एक दो कंपनी में पैसे लगा लिए, अरे ये ऊपर जाएगा, मैं बेट कर रहा हूँ ऊपर जाएगा, और मैं एकदम पैसे जला दिए अपने सारे। तो हालांकि जलाने से ही इंसान सीखता है, लेकिन आप भीड़ को फॉलो मत करिए। Make your own strategy, make your own theory, make your own model and stick with it if you believe it and you have worked on it, और नेचुरली आपको अच्छा रिटर्न देके जाएगी वो। तो it was all about 7 points, 7 mistakes जो आप लोग करते हैं। तो मुझे लगता है कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। कमेंट करके जरूर बताइएगा और चैनल पे नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you very much, bye bye. Bye.